हेलो फ्रेंड, आपका अपना चैनल youth success में आप सभी साथियों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम भारत के पड़ोसी देश से संबंधित महत्वपूर्ण जीके क्वेश्चन करेंगे जो आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए हम प्रश्नों को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारत के कुल पड़ोसी देशों की संख्या है। तो भारत के कुल पड़ोसी देशों की संख्या नौ है, सात स्थलीय सीमा से लगा हुआ है और दो जलीय सीमा से लगा हुआ देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्थलीय सीमा से लगे सात पड़ोसी देश हैं। स्थलीय सीमा से लगे सात पड़ोसी देश पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश तथा म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जलीय सीमा से लगा दो देश है। तो जलीय सीमा से लगा जो दो देश है वो श्रीलंका एवं मालदीव। अब स्थिति जो है वो हिंद महासागर में है, ये जो देश है वो हिंद महासागर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जल एवं स्थल सीमा से लगा पड़ोसी देश है। तो जल एवं स्थल सीमा से लगा जो है वो तीन पड़ोसी देश है, बांग्लादेश, म्यांमार एवं पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देश। तो भारतीय उपमहाद्वीप में जो सम्मिलित देश हैं वो है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल एवं भूटान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत को श्रीलंका से अलग करता है पाक जलडमरू मध्य एवं मन्नार की खाड़ी। भारत को श्रीलंका से जो अलग करता है वो कौन करता है? तो एक पाक जलडमरू मध्य करता है और मन्नार की खाड़ी। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा है बांग्लादेश के साथ। भारत की जो सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा है वो किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ। भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा अफगानिस्तान देश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है? त्रिपुरा। भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है श्रीलंका और जो दूसरा निकटतम पड़ोसी देश है समुद्री पड़ोसी देश वो है इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडोनेशिया के सुमात्रा तथा ग्रेट निकोबार द्वीप को अलग करता है ग्रेट चैनल। ग्रेट चैनल जो है वो इंडोनेशिया के सुमात्रा तथा ग्रेट निकोबार द्वीप को अलग करता है। भारत के पूर्व में स्थित पड़ोसी देश हैं। तो भारत के पूर्व में जो है कौन कौन से देश स्थित हैं? तो दो देश हैं, बांग्लादेश एवं म्यांमार। भारत के पश्चिम में स्थित देश हैं, तो भारत के पश्चिम में जो है वो पाकिस्तान है।
भारत के उत्तर में स्थित पड़ोसी देश है तो तीन देश हैं, नेपाल, भूटान एवं चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के दक्षिण में स्थित देश है, भारत के दक्षिण में स्थित जो देश है वो है श्रीलंका। अफगानिस्तान की सीमा से लगा एकमात्र केंद्र शासित राज्य कौन सा है? जो अफगानिस्तान की सीमा से लगा हुआ एकमात्र केंद्र शासित राज्य जो है वो लद्दाख है। भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है तो भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा जो है वो रेडक्लिफ रेखा कहलाती है। इसका जो निर्धारण है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सर सी जे रेडक्लिफ द्वारा किया गया था। इन्हीं के नाम पे जो है इसका नाम रखा गया था रेडक्लिफ रेखा। भारत चीन के बीच की सीमा रेखा कहलाती है तो भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा जो है मैकमोहन रेखा कहलाती है और इसका जो निर्धारण है वो 27 अप्रैल 1914 को शिमला में किया गया था। पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच की सीमा रेखा क्या कहलाती है? तो ये जो है ड्यूरंड रेखा कहलाती है और इसका जो निर्धारण है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में किया गया था। पड़ोसी देश की सीमा से जुड़े भारतीय राज्य की कुल संख्या कितनी है? तो 16 ऐसे राज्य हैं जो पड़ोसी देश की सीमा से जुड़ा हुआ है। भारत का वह भूभाग जो पाकिस्तान के कब्जे में है तो उसको हम क्या कहते हैं? आप सभी को वैसे पता होगा, इसको हम कहते हैं पीओके, पाक अधिकृत कश्मीर। भारत एवं पाकिस्तान के बीच की युद्ध विराम रेखा क्या कहलाती है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच की युद्ध विराम रेखा जो है वो नियंत्रण रेखा कहलाती है, इसे हम एलओसी भी कहते हैं। नियंत्रण रेखा का निर्धारण हुआ था, नियंत्रण रेखा का निर्धारण जो है वो 1972 में शिमला समझौता के तहत हुआ था। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में भारतीय अधिकृत एवं चीन अधिकृत क्षेत्र है, तो वो दोनों के अधिकृत में जो क्षेत्र है वो है अक्साई चीन। आदम का पुल स्थित है, आदम का पुल कहाँ पे स्थित है? तो भारत तथा श्रीलंका के मध्य में जो है आदम का पुल स्थित है। तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है, तीन बीघा कॉरिडोर जो है भारत तथा बांग्लादेश को जोड़ता है।